सिचक दिवसे, भारत वो देश है जिस देश में एक ब्यक्ति राश्ट पती बनता है और वो सिचक से राश्ट पती बनता है लेकिन वो अपना जन्म दिन राश्ट पती के रूप में याद नहीं रखना चाहता, वो अपना जन्म दिन सिचक के रूप में याद रखना चाहता ये वो भूमी है जिस भूम में गुरू का महत इश्वर से भी जादा बताया गया है ये वो सनातन धर्म की भूमी है जिसके आराध राम और कस्ट ने भी गुरू की महत्ता स्वेम से जादा बताई है जब भगवान राम लंका विजय करके भारत आये और जब पहली बार उन्होंने गुरू को देखा तो परिचे करया गुरू बसिस्ट कुल पूँज हमारे इनकी क्रपा दनुजरण मारे गुरू वहाँ थे नहीं लेकिन उन्होंने कहा कि मैंने जो रामन का बद किया है उसमें मेरी कोई महिमा नहीं है उसमें महिमा मेरे गुरू की है तुलसिदास जी ने इतना प्रशिद ग्रंथ लिखा है कि वो पेड़ियों से हम सबका मार्ग दर्शन कर रहा है हमें सामाजिक जीवन कैसे जीना चाहिए हमें पारिवारिक जीवन कैसे जीना चाहिए हमें अपने माता पिता के साथ कैसे संबंद रखने चाहिए हमें अपने भाई के साथ कैसे संबंद रखने चाहिए पती-पत्नी का क्या संबंद होना चाहिए सब कुछ जीवन के हर पहलू का समावेश उस गृंत में है और तुलसिदास जी को इस भारत भूमी का सबसे बड़ा गुरू माना जाता है लेकिन उन तुलसिदास जी ने जब हनुआन चालीशा लिखा तो उसकी लाइन लिखी है बंदों गुरू पदों पदों पर आगा उसमें लिखा है उन्होंने कि गुरू की क्रपा से गुरू के चरण रज से मैं अपने मस्तस को साप करके ग्रभूवर की आराधना करना चाहता ये भारत भूमी है और इस भारत देश में गुरू और सिस्ष का जो संबंद होता था उस संबंद में समय के साथ परिवर्तन आया आना भी चाहिए दुनिया में ऐसा कोई रिस्ता नहीं है जो सामाजिक बदलाओं के साथ बदलेना तो फिर गुरू का रिस्ता कैसे नहीं बदलेगा गुरू का रिस्ता भी बदल गया है आज हम आर्थिक युग में रह रहे हैं और आर्थिक युग में रहने के कारण हमारे जो सफलता का मापदन है जैसा कि आपको समी मेडम ने बताया कि हमारी सफलता का मापदन केवल अच्छा पद पाना हो गया है अच्छा पैकेज हो गया है अच्छा बंगला हो गया है अच्छी गाड़ी हो गई है हम गुरू से जुड़ते भी उसी भाव से है जो गुरु हमको नौकरी दिला दे वही गुरु अच्छा गुरु और जो सिस्ट का संबंध है वो संबंध हापस में इतना गुथा हुआ है कि यदि सिस्ट प्रगति करेगा तो गुरु की पहचान होगी और यदि सिस्ट किसी अच्छे मुकाम पर पहुँचेगा तो गुरु को पहचान जाएगा अर्थात दोनों का यस चात्र की प्रगति से ही जुड़ा हुआ है आप किसी ऐसे गुरु को नहीं जानेंगे जिसका सिस्ट किसी अच्छे मुकाम पर नहीं रहा हो तो हमारी तो पहचान का कारण ही आप हो इसलिए आप सही मारग दर्शन में आएं आप जीवन में वो सारा कुछ पाएं जिसकी आपकी आप ने अपेच्छा की है और आपके माता पिता ने अपेच्छा की है इसलिए जरूरी यह है कि भले हम भौतिकतावादी युग में रह रहे हैं लेकिन हम ये जानें कि आखिर सफलता है क्या देखे लच्छ भीहीन जिन्दगी केवल और केवल भटकाव पैदा करती है इसलिए सफलता माना किसे जाता है सफलता का मतलब है हम अपने लच्छ की पूर्ती कर ले अब लच्छ है क्या तो लच्छ वो हो जिसे हमारे समाज मानता प्रदान करे जिसे हमारा कानून मानता प्रदान करे जिसे हमारे धर्मगरांत मानता प्रदान करे कोई भी लच्छ पा लेना सफलता नहीं है अगर कोई भी लच्च पा लेना सफलता होती तो फिर चोर भी सफल क्यों? क्योंकि उसने तैंक किया था रात में की चोरी करनी है चोरी कर लिया सफल हो गया लेकिन वो उस व्यक्तिकी सफलता हो सकती है उसे समाज सफल नहीं मानेगा समाज तो उसे सफल मानेगा समाज तो उसे सफल मानेगा जो समाज के मानकों के अनुसार लच्चताइं करके फिर सफलता पाए इसलिए जब भी लच्चताइं करिएगा तब हमेशा ये ध्यान रखिएगा कि उसकी सामाजिक और धार्मिक और कानूनी मानिता है या नहीं है अगर केवल पद पाना सफलता होती तो रावन से बड़ा राजा तो कोई था ही नहीं अगर केवल पद पाना सफलता होती तो कंस से बड़ा राजा कोई नहीं था यदि पद पाना सफलता होती तो दुर्योधन अपने पूरे जीवन काल में राजा ही रह गया पर इतिहास दुर्योधन को नहीं याद करता इतिहास कंस को भी नहीं याद करता इतिहास रामन को भी नहीं याद करता इतिहास तो राम को याद करता है इतिहास तो क्रश्न को याद करता है इतिहास तो अरजुन और भीम और दुश्री को याद करता है इसलिए लच्छ हमेशा ऐसे तेंग करिएगा जिसे समाज मानता देगी ऐसा नहीं कि हमारा मन कह रहा है कि हमें ये करना है इसलिए हमें करना है नहीं दूस्री बाद आपकी सफलता में जिस चीज की सबसे ज़्यादा जरूरत आपको पड़ेगी वो है समय जो प्रकति ने हमारे पूरे जीवन काल के लिए मुर्त में दिया है हम सब को वो समय मिला हुआ है पल-पल से मिलकर दी दिन बनते हैं दिन से मिलकर महीने और महीने से मिलकर वर्स और उन्हीं वर्स के फेर में हमारी आपकी सब की जिन्दगी पिरोई हुई है और जिस तरह से हमें वो समय मिला है उसी तरह से पल-पल करके हमारे हाथ से लगातार वो समय किसलता भी जा रहा है जीवन में सफल वही होगा जो उस समय की उपयोगिता समझेगा जो उस समय का महत्त समझेगा जो उस समय का उपयोग करना जानेगा समय रहते जिसने प्रयास सुरू किया वही सफल समय रहते जिसने प्रयास नहीं किया वही असपल आप जो जिन्दगी जी रहे हैं उसको जीने के दो आधार है दो तरीके हैं, दो दिस्टिकोन है एक ये कि आप आज जो समय मिला हुआ है इसी समय में आपको पढ़ाई भी करनी है इसी समय में फिल्म देखने का भी मन करेगा इसी समय में गूमने का भी मन करेगा इसी समय में मित्रों से भी मिलने का मन करेगा इसी समय में ही आपकी बांकी एक्टिविटीज करने का भी मन करेगा अब दो दर्शिकों या तो आप इस समय का उपयोग बांकी गतिविदियों में कर लिजे और इस समय को वेर्थ जाने दीजिए और इन चार सालों में अगर आपने ये किया तो फिर आगे के पूरे जीवन में समस्या जहिलने के लिए तैयार रहे या दूसरा पहलू कि इस जीवन में जो आपको समय मिला इस तीन चार साल का उसका आप सदुपयोग करिए अपने को तपाईए अपनी नीद को अपने कबस में करिए अपनी भावनाओं को अपने नियंत्र में करिए और केवल और केवल उस लच्छ को टार्गेट करिए जिसके लिए आप यहां आए हैं और अगर 4 साल आपने ये किया, तो हो सकता है, कि उन 4 सालों में वो आपको मिल जाये, कि फिर पूरी जिन्दगी आपको कोई संगर्स करना न पढ़ी, हलाकि संगर्स तो पूरा जीवन चलेगा ही, केवल एक ही संगर्स कतम हो जाएगा, कि हो सकता है आपको नौकरी मिल जाए लेकिन नौकरी पाना सफलता नहीं है लेकिन वो बहुत चोटी सफलता क्यों? क्योंकि अगर नौकरी पाना ही सब कुछ होता तो I.E.S. सुसाइड नहीं करता नौकरी पाना ही सब कुछ होता होती तो IPS ट्रेन में जाके कट नहीं जाते इसका मतलब कि नौकरी आपके जीवन का केवल एक पहलू है हाला कि अगर वो भी नहीं मिले तो वो भी अस्फलता है इसलिए आपको उसके लिए प्रयास करना है और पुरी छमता के साथ प्रयास करना है लेकिन मैं कल चर्चा कर रहा था कि कई बार जीवन में ऐसा लगता है कि जिन्दगी बिल्कुल फिक्स है किसी बेक्टी को आपको ऐसा लगेगा कि उसने बहुत कम मेहनत की और वो सफल हो गया और उसमें उतनी काबिलियत भी नहीं दिख रही थी फिर भी वो सफल हो गया और दूसरा दिखेगा आपको कि इसमें ज़्यादा इसकिल था ज़्यादा मेहनत करता था ज़्यादा डिजर्ब करता था लेकिन उसके बाद भी वो सफल नहीं हुआ इसी को कहते हैं कई बार किस्मत पर ना मैंने अपनी किस्मत देखी ना आपने अपनी किस्मत देखी हम सब के हाथ में एक ही चीज है कर्म अन्ने वाधिकार सेमाप अलिशुकाचार तो सिदाजी ने कहा कर्म प्रधान विश्वर चिराखा सकल पदारत या जगमाही कर्म ही नर्पावत नहीं सब कुछ यही है सारी सुविधाईं, सारे लच पूर्ध के तरीके यहीं वे द्वान है लेकिन वो बिलेगा उसे जो रातों की नीद उड़ाएगा मिलेगा उसे जो कून पसीना बहाना जानेगा मिलेगा उसे जो अपनी बागी बहावनाओं को कنट्रोल करके अपने लच्छ को टार्गेट करना सीखेगा एक बात और लच्छतें करना और कर्म करना भर आपके हाथ में है वही भर आप करिएगा लेकिन जरूरी नहीं है कि आप जीवन में जितने लच्छतें करेंगे वो सारे आपको मिलेंगे किसी को नहीं मिले ऐसा कोई बेक्ति है ही नहीं जिसे अस्फलता ना मिली हो ऐसा कोई बेक्ति है ही नहीं जिसके सारे सपने पूरे हुए हो ऐसा कोई बेक्ति है ही नहीं जिसकी सारी महत्वा का अच्छाएं पूरी हुए हो इश्वर नहीं है तो आम आप कहां से हो कर्ष्ण और कर्ण दो करेक्टर आपने पढ़े कर्ण एक बार कर्ष्ण से मिले उन्होंने कहा कि मेरे साथ जिंदगी ने भारी अन्याई किया है जबकि उसमें मेरी कोई गलती नहीं मैं पैदा हुआ पैदा होते ही मेरी माँ ने मुझे छोड़ दिया आपको पता है कुंती पुत्र थे कुंती ने उन्हें छोड़ दिया थो उसके बाद मुझे एक मचवारे ने पाला और पालने के बाद मैं पूरी जिंदगी अपने पहचान के संकट से गुजरता रहा था मैं छत्री लेकिन मुझे सूत पुत्र कहके अपमानित किया जाता रहा मैं जब अपने गुरू के आँ गया तो मैं खुद नहीं जानता था कि मैं छत्री हूँ लेकिन परसुराम जी को लगा कि मैं ये जूट बोल रहा है इसलिए गुरू ने मुझे स्राप दे दिया और स्राप ये दिया कि जब युद भूमी होगे तब तुम्हें तुम्हारी बिद्या बोल जाएगी इसके अलावा मुझे हमेशा चला गया और जब मैं युद भूमी में पहुँचा और पूरी ताकत से युद करने वाला था तब मुझे ये बता दिया गया कि अरजुन तुम्हारा भाई है ताकि मैं बाढ़ ना चला सकूँ फिर जिस माने मुझे स्वईकारा नहीं उसी माने मुझसे वो सारे अस्त्र मांग लिए जिनके जरिये मैं अरजुन का वद करके सरुसेश दनुर्धर बन सकता था मेरे उपर यदि किसी ने अहसान किया है तो वो केवल दुर्योधन ने किया है इसलिए मैंने दुर्योधन की मदद का मदद करना ही अपने जीवन का लच्छ मान लिया अपना धार में करतव ब्यवन लिया जब करण ऐसा कह रहे थे करण ऐसा कह रहे थे तो करण सुन रहे थे करण ने कहा हसे बोले ये किसे बता रहे हो तुम बोले आपको तो मेरा सुन लो मैं तो जब पैदा हुआ तो मौत के साही में ही पैदा हुआ और मार ना दिया जाओं इसलिए पैदा होते ही माता पिता से अलग हो गया जहां पहुँचा वहां मुझे मारने के लिए रोज जतन किये जाते थे तुम तो कम से कम गुरू की सिछा पाए जब पैदा हुए उसी समय मैं घोडों की चाप के बीच में तुमारा जीवन बीचा भीता परसुराम जैसे गुरू मिले मैं तो सोला साल तक गायों को चलाता रहा गोबर उठाता रहा फिर मेरे उपर आक्रमन हो गए तो मैं अपनी नगरी को छोड़ कर दूसरी जगे भागा तो मुझे रणचोर दास कहा गया तो मैं तो पूरे जीवन कुछ न कुछ छोड़ता ही रहा लेकिन अगर मैंने कोई चीज नहीं चोड़ी तो वो केवल एक चीज नहीं चोड़ी अपनी मुस्कान आपके जीवन में जब कुछ छूटे तो मुस्कान मत खोईएगा ये सोचकर कि हो सकता है कि इन जो त्याग और जो दुख मुझे मिले इनके पीछे कोई बड़ा सुख मिलने वाला है और इतना बड़ा सुख मिलने वाला है कि हो सकता है उसी के कारण मेरी पहचान बच जाए ऐसा कोई भेक्ति हुआ ही नहीं जो अस्पल ना हुआ हो राम को ले लीजे पैदा हुए पैदा हुने के बाद जब उन्हें राज मिलना था तो चौदेह वर्स का बनवास मिल गया आप सुचिए कि जिसे चक्रवर्ती राज मिलना रहा हो उसे चौदेह वर्स का बनवास मिल गया लेकिन हसते हुए स्वईकार कर लिया फिर जब बन गए तो बन जाने के बाद सीता का अपहरन हो गया दूसरी अस्पलता फिर उस दिनों तक फिर युद्ध किया फिर लच्वन को सक्ती लग गई तीसरी अस्पलता हम आप होते तो क्या करते हैं सुसाइड करने का सोचने लगते हैं और साथ में चले जाते हैं जिन्दगी बेकार हो गई एक एक्जाम दिया नहीं पांच नमबर कम आये नहीं कि टीचर को सवबाद सुना मने मन कोस डाले स्वयम को कोस डाले और बोले जिन्दगी बेकार हो गई पांच नमबर में ही तो जिन्दगी थी कतम हो गई जिन्दगी रामा जुन नुजन जैसा विद्वान फेल हो गए दसमी में क्यों? क्योंकि गणी थी गणी पढ़ते थे दूसरा सब्जेक्ट पढ़ते नहीं थे तो फेल हो गए आत्म हत्या करने चले गए और आप सुचिए कि बच गए भाला स्वभाग था उनका कि बच गए अगर नहीं बचे होते तो देश को गणित के छेतर में पहचान दिलाने वाले इतने बड़े गणितक कहां से मिले होते उनकी उस असफलता में उनकी इतनी बड़ी सफलता चुपी हुई है अगर वो हमारी आपकी तरह हिंदी भी पढ़ते, संस्कुट भी पढ़ते सोसल साइंस भी पढ़ते तो गणित के छेतर में हो सकता है उनका इतना बड़ा नाम ना हो तो जीवन में जो लच्छतें किया है आपने उन लच्छों का मौल्यांकन किसी पढ़ोसी से मत करिए सफलता सबकी अपनी अपनी होती है इसलिए कभी किसी से तुल्ला मत करिए कोई जरूरी नहीं है कि आपके पास जो पड़ोसी के पास गाड़ी नहीं है वो आपके पास नहीं है तो आप अस्पल है हो सकता है कि पड़ोसी के पास गाड़ी तो बहुत बड़ी है लेकिन वो हर्ट का पेसेंट है उसकी पीड़ा आप जानते ही नहीं आप तो केवल भौतिक सुख को माने हुए हो सफलता हो सकता है कि उसका पारिवारिक बेखराव हो गया हो और उसके अंदर इतनी पीडा हो जिसका आप अधा आकल नहीं कर पा रहे इसलिए आप अपनी खुसी तलसिये अपने लच तैं करिये अपनी लच तैं करने को अपनी सफलता मानिये दूसरे के तैंग किये हुए लच को अपनी सफलता मानेंगे तो जीवन भर उसाद में रहेंगे दुनिया की कोई ताक्त आपको कुछ नहीं कर सकती इस रास्ट में सारे लोग हुए और सबकी सफलता के मानक अलग अलग हुए स्रवन कुमार के लिए मबोड़े माता पिता की सेवा करना ही सफलता थी और वो सफलता उनकी सापित भी हुई ये स्रश्ट जब तक है स्रवन कुमार का नाम कभी नहीं मिटेगा राम के लिए राज नहीं माता पिता के वचनों का निर्वाहन सफलता थी क्रश्न के लिए सुदामा से दोस्ती निवाना सपलता थी आप जिम्मेदारियों का निर्वान अपना सपलता जब तक मान जब मान लेंगे तो आप उपद की परिशीमा के बाहर चले जाएगे मैं ऐसा बिलकुल नहीं कह रहा हूँ कि पद बातुपूर नहीं है पर मेरा भाव यह है कि पद ही सब कुछ नहीं है पद प्राप्ति के पूरे प्रयास करने चाहिए लेकिन पांच परसेंट दस परसेंट दिमाग में ये भी रखना चाहिए कि हम असपल भी हो सकते हैं क्यों? क्योंकि सपल भी प्रयास करने वाला होता है और असपल भी प्रयास करने वाला ही होता है जो लड़ते हैं वही जीतते भी हैं और वही हारते भी हैं इसलिए यद जीतने पर आनंद आपको आता है तो हारने की छमता भी पचाना सीखिए हार पचाने की छमता भी अपने अंदर समाहित करिए क्योंकि जीवन में कहीं न कहीं हार तो सब को मिली है तो उससे आप चूते कहां रहेंगे जो भी बैखती आपको सफ़न दिख रहा है अब एक उस दिन पहले कैलास खेर जो इतने बड़े गायक है उनका इंटर्व्यू आया था कि मैं गंगा नदी के किनारे डूबने चला गया था उस नदी के किनारे जो लासों को आग लगाते हैं उसे लगा कि मैं मर जाओंगा डूबने आया हूँ उसने मेरे पीछे एक थपड मारा और मुझे मरने से बचाया और उसका परिणाम आप देखिए कि वह कहां है सफलताएं आपके जीवन में कब आ जाएंगी पता नहीं है और कब चली जाएंगी ये भी पता नहीं है खुसियां कब आएंगी और कब चली जाएंगी दोनों इस्तितियां पता नहीं है किसोर कुमार की जी का एक गाना है ये जीवन है, इस जीवन का यही है रंगरू थोड़े गम है, थोड़ी खुसियां जब आप अस्फल होंगे तो गम आएगा जब आप सफल होंगे तो खुसियां आएगा यदि आप खुसियों का आनंद लेना जानते हैं तो अस्फलताएं अर्थात गम का भी को भी पचाना सीख लीजिए एक गाना और है दुख जाएगा सुख आएगा सुख जाएगा दुख आएगा जीवन में दुख और सुख का ये जो करम है सफलता और असफलता का ये जो करम है वो आपके अंतिम सांस तक चलेगा एक ओलंपिक की रेस हो रही थी रोम में एथलेटिक्स चेंपेंसी थी चार सो मीटर की दौर थी उसमें भारत का प्रदिने तु कस्मीरा सिंग कर रहे थी रेस सुरू हुई रेस की सुरूआत में कस्मीरा सिंग सबसे आगे थी भारतियों की खुशी का ठिकाना नहीं रहा कि हमारे हाथ जल्द ही एक बड़ी जीत आने वाली है लेकिन तीन राउंड के बाद इस थितियां बदल गए एक धावक उन से आगे हुआ फिर कुछ दिर बाद दूसरा हुआ कुछ दिर बाद तीसरा हुआ और रेस खतम होते होते कस्मीरा सिंग कहां गए पता ही नहीं चला और रेस जिसने जीता उसका नाम था आबदी भिले जो तीन राउंड तक कहीं नहीं दिखा लेकिन अंतिम राउंड में जीत उसी नहीं जीती आपकी जिन्दगी में भी यही होगा होता है ऐसा होगा कि कोई बच्चा 12 में टापर रहा होगा पर जब ग्रेजुएशन खतम होगा तो पताचला वो गायब हो गया ऐसा भी हो सकता है कि कोई graduation में भी पीछे रहा हो लेकिन जब selection के list आएगी तो पता चला बार्मी का टापर भी कहीं नहीं है B.E. का टापर भी कहीं नहीं है और वो बेखती ने टाप किया जो कहीं था ही नहीं आज तक कितने I.S. हैं जिनके graduation में 50-52% हैं और आज वो I.S. हैं और कई I.I.T. और engineering कारेजों के टापर उनके अंडर में काम कर रहे हैं सफलताएं आपकी वपोती नहीं है किसी की नहीं है जीवन के जिस पड़ाव में जो मेहनत करेगा वही सफल होगा आज जो मेहनत कर रहा है आज सफलता उसके नाम है कल दूसरा मेहनत करेगा तो सफलता उसके नाम हो जाए सफलताएं ये बदलेंगी और इसी लिए हमेशा टापर का भाव रखने की जो का कीड़ा मन में पाल लखे हैं उसको मत पालिएगा वो बहुत कस्ट देता है आपका काम है अपनी छामताओं का उपियोग करना आप वो पूरी तनमेता के साथ करिएगा अंतिन समय तक करिएगा एक बात और अभी मैं जिस पॉइंट पे चर्चा कर रहा हूं उसी से लिंक है बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने टाप तो किया अच्छा पैकेज भी मिल गए अच्छी नौकरी भी मिल गए पर वो नौकरी में नहीं सपल हो रहे वो अपनी पारिवारिक जिंदगी में सपल नहीं हो रहे वो अपनी सामाजिक जिंदगी में सपल नहीं हो रहे पति की पतनी से नहीं बन रहे पारिवारिक विखरा हो गया पिता बरदास्थम में रह रहे हैं मित्रों से नहीं पट रही है ऐसा क्यों? पहले ये माना जाता था कि जो व्यक्ति टाप करता है वो जीवन के जिस फेज में जाएगा वो सपल हो गाई लेकिन ये भ्रहम तूट गया और 1905 में एक नया सब्द आ गया जिसको कहा गया Emotional Intelligence भावनात्मक बुद्धिमत्ता मतलब वो टापर जिसने टाप किया है अगर उसमें IQ के साथ साथ अपनी भावनाओं को नियंतरित करने की capability नहीं होगी चामता नहीं होगी तो वो व्यक्ति अपने जीवन में सपल नहीं होगा पैसा वो हो सकता है कि 5 लाक महीना कमाए लेकिन आपने बहुत सारी नियूच पढ़ी होंगी कि जब मरे तब कोई एक व्यक्ति कंधा देने के लिए नहीं था वो इनी लोगों के साथ होता है आपके पास जब भावनाओं को नियंतरित करने की छंता नहीं होती तब आप कोई भी संबंध चला नहीं सकती आपकी अपने भाई से नहीं पटेगी आपकी अपनी बहन से नहीं पटेगी आपके अपने पिता से संबंध कराब हो जाएंगे मित्रों से संबंद खराब हो जाएंगे आप ही बस रह जाएंगे और आपके साथ केवल आपका वो बहुत इक सामान रह जाएगा कूलर प्रिज वासी मसीन रह जाएगा आदमी नहीं बचेंगे आपके पास इसलिए हमेशा भावनाओं को नियंतरित करने की चंता रखिएगा कितना बोलना है, कितना हसना है, कितना गुसा होना है कब गुसा होना है, ये आपको पता होना चाहिए किसी से बोलना कैसे है ये भी आपको पता होना चाहिए किस से आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके नंबर कम आएंगे लेकिन उनमें कम्यूरिकेशन इसके लिए इतनी अच्छी होगी कि वो जिस कंपनी में जाएंगे उस कंपनी में कुछ दिनों बाद उस टापर के ऊपर हो जाएंगे जो यहां का टापर होगा क्यों कि कंपनी को आदमियों से काम करना है वहां प्रोडक्ट बेचना है उसकी कंपनी में आप अकेले नहीं काम कर रहे हो बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं अगर उनके बीच coordination इस्थापित करना आप नहीं जानते तो उस company में आप growth नहीं कर पाएगे। और ये सारी चीजें ऐसी हैं कि ये आप किसी केताब को पढ़के नहीं सीख पाएगे। केताब आपको केवल नौकरी दिलाएगी, ब्यवहारिक जिन्दगी जीना नहीं सिखाएगी, वो आपको अपने आचरण में डालना होगा। केवल ग्यान नहीं आचरण पूजा जाता है। ग्यान पूजा जाता तो जितना धनुरधर अरजुन था उतना ही करण भी था। जितनी गदा भीम को आती थी इतनी ही दुर्योधन को भी आती थी लेकिन दुर्योधन और कर्ण नहीं पूछे जाते अरजुन और भीम पूछे जाते इसलिए पूजा ग्यान की भर नहीं होती आच्रण की होती जितने महापुरस बने हैं उन्हें कितना ग्यान था इसलिए नहीं पूजा जा रहे उन्हों पूजे इसलिए जा रहे कि उस ग्यान को उन्होंने सबसे पहले अपने उपर लागू किया फिर सोसाइटी के उपर लागू किया गांदी जी के पास एक बच्चक को लेके एक माँ पहुँची बुड़ा ये गुड़ बहुत खाता है आप उसको मना कर दीजिए तो आपके कहने पे साइद मान जाएगा गांदी जी ने कहा तीन दिन बाद आना तीन दिन बाद वो फिर पहुचे तो बोले बिटा बहुत गुड़ नहीं खाना चाहिए नुक्षान करता है छोड़ दो इसे माँ को देर खली भी बोले इतना ही बोला था आपको तो बोले हाँ तो बोले ये आप उसी दिन क्यों नहीं बोल दी मुझे फिर बोलाए तो बोले उस दिन मैं भी बहुत गुड़ खाता था उस दिन तक तो पहले मैं छोड़ा गुड़ तब इसे बोला कि तुम भी छोड़ दो ये है इमांदारी अब यहाँ पता चला हम दिन भर दारू में हमी डूबे है पता और बच्चे करे दारू नहीं पीना चाहिए कहां से प्रभाव पड़ेगा जैसे कल कहा जा रहा था आप लोग जीन्स पहन के नहीं आएंगे सीनियर सब आएंगे है तो ये तो आधा धुरा हुआ ना एक को छूट एक को punishment हले के वह punishment नहीं है तो मेरे कहने कासे ये है कि आज भारत को ग्यान की नहीं आचर्ण की जरूरत है ग्यान तो गूगल के पास बहुत है जो डालिए वही उस ही का answer वहा है प्रस्मी ये है कि उस ग्यान का कितना भाग हमारे आचर्ण में है हमारे व्यवार में है और अगर वो ग्यान का भाग हमारे आचरण में नहीं है तो हम कितनी सूचनाएं रटे हुए हैं इसके आधार पर हमारी सामाजिक मानिता नहीं मिलेगी एक राजा था पडोसी राज्यों ने उसका राज़ पाट चीर लिया उसने प्रियास किया एक बार दो बार तीन बार चार बार हार गया तो फिर राज़ पाट च्वण की जंगल में चला गया जब जंगल में पहुँचा तो देखा कि एक जगे से दूसरे जगे मकड़ी जाला बुने का प्रियास कर रही थी लेकिन वो भुने और फिक टूड़ जाए एक बार दो बार तीन बार चार बार किया और 21 बार में वो सफलता पावे राजा देख रहा था राजा ने कहा मुझे मकडी के रूप में नया घुरू मिल गया मैंने तो कुछ प्रयासों में ही अपने आपको अस्फल मान लिया था मुझे अच्छी तो ये मकडी है भी इस प्रयास में अस्फलता के बाद भी इसने अपना पेशिंस नहीं खोया और मैं कुछ प्रयासों में ही अपना धैरे खोके यह मान गया कि राजज नहीं पा सकता अभी तो मुझे इस मकड़ी के बराबर कम से कम इकिस प्रयासों करने चाहिए और इकिस प्रयास उसने किया और वो फिर से अपना राजपाख वापस पा गया तो आपको ऐसा जीवन में मिलेगा कि किसी ने पहले अटेम्ट में ही कोई सपलता हासिल कर ली और आपकी किस्मत में पहले अटेम्ट में कुछ असफलताई हों उसके बाद सपलताई लखी हों इसलिए आप परिशान मत होएगा लगातार प्रयास करते रहेगा और जब समय आएगा तब आपको वो सफलता मिल ही जाएगी जिसकी की आपको अपेच्छा है एक बात और आप जीवन में जहां भी पहुँचेंगे वहां पहुँचाने में आपके साथ साथ बहुत सारे लोगों का योगदान होगा लेकिन जैसे ही हमें सफलता मिलती है हम इस प्रहम में जीवन जीने लगते हैं कि ये सफलता केवल मेरी है कोई भी सफलता के लिए आपकी नहीं है आपकी सफलता में आपके टीचर आपके मित्र आपके पईवार आपके पडोस के बहुत सारे लोगों का योगदान होगा जिनोंने जीवन के अलग-अलग पड़ाओं में आपको सिच्छित किया होगा आपको कोई नो कोई संसकार सिखाया होगा आपके लिए त्याग किया होगा आपके लिए अपना समय अपना पैसा कुर्बान किया होगा तब आप उस मुकाम में पहुँचेंगे जब आप वहां पहुँच जाएगा तो ऐसे बुरे वक्त में जिन्होंने आपकी साहता किये है उनको कभी भूलिएगा नहीं उनका हविशा आदर करिएगा और जब आप सब्खल होना चाहते हैं तो ऐसा होगा कि जब आप प्रयास कर रहे हों तो आपकी परिस्तितियां आपकी अनकूलना परिस्तियों का मतलब रहने के लिए अच्छा घर नहीं फीस देने के लिए पैसा नहीं पहनने के लिए अच्छे कपड़े नहीं घर की और भी बुरी परिस्तितियां पर आप उनका कभी रोना बतल — क्यों? कोई मदद करेगा नहीं और आप केवल कमजोर अपने आपको साबित कर लेगे आप तो समय का इंतजार करिएगा और एक बात जान लिजे कि बुरी परिस्तितियों से लड़के जो आगे बढ़ता है वो ज़्यादा ससक्त होता है बजाए उसके जिसको कि हर चीज उसके पैरेंट्स ने या उसकी परिस्तितियों ने उसको अबलेबिल करा दिये जो जितना संगहर्थ करके आगे बढ़ेगा उसका ब्यक्तित उतना ही मजबूत होगा तो आपकी बुरी परिस्तितियां आपके लिए होसर है अगर आप उन परिस्तितियों से जूकेंगे नहीं उन परिस्तियों से लड़ेंगे तो वो परिस्तियां आपके बैक्तित्व को इतना मजबूत बना देंगी कि फिर थोड़ी मोड़ी एसफलता आपको डिगा नहीं सकेगी थोड़े मोड़े कस्ट आपको परिशान नहीं कर सकेगे हम आज की लेट में ज़्यादा परिशान इसी लिए हो रहे हैं क्योंकि माँ बापकी एक एक दो दो संताने है और उनको इतना सुख सुविधा मिल रहा है कि जहां उन्हें थोड़ा सा कस्ट हुआ कि फिर इतने लंबे लंबे आसु बहते हैं उनके कि लगता है कि पूरे जीवन का कस्ट केवल इनी को है आप लोगों को जो बिल रहा है उसका one ten part भी हम लोगों को नहीं मिला और उसका one hundred one upon hundred part भी हमारी पिछली जनरेशन को नहीं मिला तो आप तो पहले से बहुत अच्छे हैं इसलिए सफलता और असफलता का क्रम आपके अंतिम सांस तक चलेगा इसलिए अंतिम सांस तक सफलता और असफलता का क्रम जहिलने के लिए तयार रहीएगा नौकरी पा गए हैं तो फिर साधी की समस्या साधी पा गए हो गई तो बच्चों की समस्या पिर ट्रांसपर की समस्या फिर भीमारी की समस्या फिर माता-पिता की समस्या कोई नो कोई समस्या जीवन के अंतिम समय तक लगी ही रहेगी इसलिए इस जीवन में संगहर्स करने और जेलने की छमता अपने अंदर ले जाईएगा जो मिलना था माना नहीं मिलाओ जो होना था माना नहीं हुआ मान लिया तुम्हारे सपने चकना चूर होगे मान लिया तुमने बहुत कुछ खो दिया लेकिन इस हार को अंतिम हार मानने से होगा क्या अरे उठो फिर से प्रयास करो जो आज नहीं मिला वो कल मिल जाएगा भला रोने से कुछ होता है क्या लच्छतों मुस्किलों से ही मिलते हैं किसी को आसानी से कुछ मिला हो तो बताओ इसलिए लड़ने का जजबा पैदा करो भला डर कर भागने से कुछ होता है क्या जो आज नहीं मिला वो कल मिल जाएगा भला रोने से कुछ होता है क्या जीत तो मुस्किलों से ही मिलती है भला हारना कौन चाहता है जीत तो मुस्किलों से ही मिलती है भला हारना कौन चाहता है इसलिए मुस्किलों का सामना करना सीखो इसलिए एंग जीत चाहिए तो मुस्किलों का सामना करणा सीखो मुस्किलों से घबराकर भागने والوں को कुछ मिलता है क्या जो आच नहीं मिला वो कल मिल जाएगा भला सोने से कुछ मिलता है क्या जीवन का मतलब ही है अंतिम सांस तक लड़ने की छमता पहड़ा करना लड़ाईयां अलग-अलग है अभी दूसरी बाद में दूसरी अंतिम समय में दूसरी केवल प्रकार बदलेंगे लड़ाई के केवल मैदान बदलेंगे लड़ाई के अभी तक आप बार्मी में जिन बच्चों के साथ पढ़ रहे थे वो बच्चे जो यहां नहीं एडमीशन पाए वो अब आपके मैदान से बाहर जो अब यहां एडमीशन पागए उनके साथ आपकी जंग सुरू होगी फिर इसके बाद जो कंपटीशन में आपके साथ बैठेंगे उनके साथ जंग सुरू फिर जो सेलेक्शन पाएंगे उनके साथ पोस्टिंग को लेके जंग सुरू केवल मैदान बदलते हैं खेलाडी बदलते हैं संगर्स तो जीवन के अंतिम समय तक आपको जहलना ही पड़ेगा इसलिए रो के क्यों जोला जाए हास के संगर्स जहला जाए जैसे करश्ण ने जहला जैसे करश्ण ने संदेश दिया इसलिए मेरी आपसे अपेच्छा है मेरा अहला की एक सिसन भी डेप्रेशन और सुसाइटल टेंडेंसी पे भी है उस पर मैं अलग से चर्चा करूँगा अप एच्छा है आपसे कि आप थोड़ी मुणी अस्पलताओं से परिशान मत होएगा जीवन में जो आपको मिला उसको धनवाद दीजिए और जो नहीं मिला उसको पाने के लिए अपनी सारी छमताओं को लगाए ताकि वो भी आपको मिल सके जिसके आप हगदार है जिसकी आप में काभिलियत है और जिसकी अपेच्छा आपने की है और आपके घर वालों ने की है माता पिता को हमेशा धन्यवाद दीजेगा उनके किये पर कभी प्रस्विचिन नहीं उठाइएगा और इस जीवन को आनंद के साथ जीए और कुर्शी के साथ जीए तो अभाव में भी आपको सफलता का आनंद मिलेगा और केवल यदि भावतिक सुख को ही आप सफलता मानेंगे तो फिर नौकरी गई नहीं कि आप जीवन को मान लेंगे कि जीवन समाप्त हो गया तो सिदाशी ने कहा है बड़े भाग मानुसतन भावा वो सवभागिशाली हैं जिनको मानों का तन मिला और वो और सवभागिशाली हैं जिनका भरा पूरा परिवार है जिनको अच्छी एजुकेशन मिल रही है इसलिए जिन्दगी में जब 80-90% मिला हो तो उसे छोड़ कर जो 10% नहीं मिला उसके लिए जीवन को निरर्थक समझना केवल हमारी भूल है और भावनाओं पर नियंतर ना करने का परणाब है इसलिए संतुलन में रहिए जीवन के हर पच्छों में वैलन से स्थापित करने का प्रयास करिए और अलग-अलग भूमिकाओं में अपने अकरतव्यों का निर्वहन करना सीखिए और जब आप ये सब सीख लेंगे तभी आपका जीवन सार्थक माना जाएगा और आप सारी भूमिकाओं में सफल माने जाएगे आपका एक्जामपल दूसरे लोग कोट करेंगे और आप जीवन में उस उचाई को पहेंगे जिस उचाई को आप पाना चाहते हैं मैं इश्वर से प्रातना करता हूँ आपका सिखक होने के नाते कि आप लोग पढ़ें उस मुकाम तक पहुँचें उस उचाई को चुएं उस मंजिल को पालें जिसके कारण मुझे भी आप पर गौरो हो और मुझे पहचाना जाए आपकी आइडेंटी के कारण धन्यवाद